नमस्कार दोस्तों, मैं शांतनु आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel unique tech solution पर। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने PNP transistor और NPN transistor की बाइसिंग देखी थी, यानी हमने उसके कनेक्शन देखे थे। साथ ही हमने ये देखा था कि जो PNP transistor है, NPN transistor है, किस प्रकार से वर्क करता है। ठीक है, तो आज के वीडियो में हम जानेंगे ट्रांजिस्टर की पहचान कैसे करते हैं कि कौन सा ट्रांजिस्टर PNP है, कौन सा ट्रांजिस्टर NPN है। साथ ही हम जानेंगे ट्रांजिस्टर की जो पिनें होती हैं, base, emitter, collector, उसे हम किस प्रकार आइडेंटिफाई कर सकते हैं, क्योंकि किसी भी ट्रांजिस्टर में लिखा हुआ नहीं होता है कि कौन सा पिन बेस है, कौन सा अमीटर है, कौन सा collector है। अलग अलग कंपनियों के जो ट्रांजिस्टर होते हैं उनमें क्या होता है, बेस, collector, अमीटर भी अलग अलग जगह होता है। किसी ट्रांजिस्टर में बीच में बेस होगा, किसी में लेफ़्ट साइड होगा, किसी में राइट साइड होगा। तो उसे हम मल्टीमीटर के थ्रू कैसे पता कर सकते हैं कि कौन सा बेस है, कौन सा collector है, कौन सा अमीटर है। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से हमेशा की तरह रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग मेरे इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और सब्सक्राइब के पास में जो घंटी का बटन है उसे ज़रूर प्रेस कर दीजिए, ताकि नेक्स्ट टाइम जब भी मैं बेसिक इलेक्ट्रॉनिक सीरीज़ का अगला वीडियो लेके आऊँ तो तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिल सके। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए और कोई क्वेरी हो, कोई सुझाव हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए बिना देर करे चलते हैं हम हमारे टॉपिक। तो दोस्तों, जैसे कि मैंने बताया, आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा कि PNP और NPN transistor की पहचान कैसे करेंगे, साथ ही कौन सा पिन बेस है, कौन सा अमीटर है और कौन सा collector है, इसकी पहचान कैसे करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको ट्रांजिस्टर दिखा देता हूँ। ये देखिए, ट्रांजिस्टर काफ़ी अलग अलग शेप में होता है, काफ़ी अलग अलग डिज़ाइन में होता है। ठीक है, ये सारे ही ट्रांजिस्टर है। जो ये ब्लैक वाले हैं ट्रांजिस्टर, ये होते हैं सिलिकॉन। ठीक है, इसमें जो semiconductor का यूज़ होता है वो होता है सिलिकॉन ट्रांजिस्टर, सिलिकॉन का, तो इसी इसलिए हम इन्हें सिलिकॉन ट्रांजिस्टर कहते हैं। और ये जो मेटालिक बॉडी होता है, ठीक है, जो मेटालिक बॉडी है, ये ट्रांजिस्टर होता है जर्मेनियम ट्रांजिस्टर, क्योंकि इसमें semiconductor के रूप में यूज़ होता है जर्मेनियम का। ठीक है, तो बस ये दो प्रकार के ट्रांजिस्टर मार्केट में अवेलेबल है। ठीक है, अब इन ट्रांजिस्टरों के ऊपर नंबर लिखे होते हैं। ठीक है, जैसे कि इस पे लिखा है BT, ठीक है, ऊपर देखिए BT 136, ठीक है, यानी कि ये BT 136 नंबर का ट्रांजिस्टर है। जानकारी के लिए बता दूं, ये जो ट्रांजिस्टर होता है एक पावर ट्रांजिस्टर है, इसे हम पावर सप्लाई वगैरह में यूज़ करते हैं। ठीक है, और ये मेरे पास एक दूसरा ट्रांजिस्टर है जिसका नंबर है K N two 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 A, ठीक है। ये भी एक पावर ट्रांजिस्टर ही कह सकते हैं, लेकिन इसका एम्पियर काफ़ी कम होता है, तो हम इसे एक जनरल पर्पज़ ट्रांजिस्टर भी कह सकते हैं। अब मुझे पता नहीं है ये ट्रांजिस्टर PNP है या NPN है, इसका पता हम चेक करके लगाएंगे, ठीक है। ऐसे ही किसी भी ट्रांजिस्टर में लिखा हुआ नहीं होता है कि वो ट्रांजिस्टर PNP है या NPN है। तो मेरे पास यहाँ दो ट्रांजिस्टर है, मैं आपको बता देता हूँ। ये देखिए, ठीक है, एक का नंबर है B D one three nine, ठीक है, दूसरे का नंबर है B D one four zero. तो जो ये B D one three nine है, ये वाला ट्रांजिस्टर है हमारा NPN transistor, ठीक है। और जो ये है B D one four zero, ठीक है, बी डी एक सौ चालीस, ये वाला हमारा ट्रांजिस्टर है PNP, क्योंकि इस ट्रांजिस्टर का मैं यूज़ कर चुका हूँ तो मुझे इसके बारे में जानकारी है कौन सा NPN है कौन सा PNP है। लेकिन यहाँ पर आपको कहीं पे भी लिखा हुआ नहीं मिलेगा, ठीक है, कहीं पर भी लिखा हुआ नहीं मिलेगा। तो इसका पता हम मल्टीमीटर से लगाएंगे। तो हम इस छोटे वाले ट्रांजिस्टर को ले लेते हैं, बाद में मैं आपको इन दोनों ट्रांजिस्टरों को भी दिखा दूंगा कि ये एन जो है 140 वाला PNP है और एक 139 वाला NPN है। इन्हें हम मैं आपको दिखा दूंगा, ठीक है। तो बाकी मैं हटा देता हूँ। अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, मल्टीमीटर में ये जो येलो वाला है इसी का यूज़ कर रहा हूँ, इसे हम रखेंगे कंटिन्यूटी रेंज पर या फिर डायोड रेंज पर। अगर आपके मल्टीमीटर में कंटिन्यूटी रेंज अलग है, डायोड रेंज अलग है, तो हम इसे डायोड रेंज पर सेट करेंगे, ठीक है। आपको डायोड रेंज पर ही सेट करना है, ठीक है। हमने मल्टीमीटर को डायोड रेंज पे या कंटिन्यू कंटिन्यूटी, इस मीटर में कंटिन्यूटी रेंज भी यही है, डायोड रेंज भी यही है, तो हम मल्टीमीटर को डायोड रेंज पे सेट करेंगे। उसके बाद सबसे पहले हम पता करेंगे ट्रांजिस्टर के बेस का, ठीक है। अब इसमें से कोई सा भी पिन बेस हो सकता है, कोई सा भी अमीटर हो सकता है, कोई सा भी collector होता हो सकता है। तो सबसे पहले हमें पता करना होगा कि बेस कौन सा है, ठीक है, बेस पिन कौन सा है। एक मिनट, रिफ्लेक्शन में नज़र नहीं आ रहा है, तो हम पता करेंगे बेस का, ठीक है। तो बेस का पता करने के लिए हम क्या करेंगे, ट्रांजिस्टर लिया, ठीक है। जब मैंने मल्टीमीटर पढ़ाया था आपको बताया था जो रेड प्रोब होता है उसमें पॉजिटिव होता है, मीटर के ब्लैक प्रोब में नेगेटिव होता है। तो हमने क्या करा, किसी भी एक प्रोब को हम ब्लैक भी ले सकते हैं, रेड भी ले सकते हैं, तो हमने रेड लिया, ठीक है। रेड प्रोब को हमने यहाँ पर फिक्स कर दिया किस पिन नंबर एक पर या किसी भी पिन पे, ठीक है। अब बारी बारी से क्या करेंगे, हम बचे हुए पिनों पर जो हमारा ब्लैक प्रोब है उसे टच करेंगे। ये जो ट्रांजिस्टर मैं ले रहा हूँ ये है B C five five seven, ठीक है, B C five five seven transistor है। तो मैंने रेड प्रोब को तो फिक्स कर दिया एक पिन पे। अब जो ब्लैक प्रोब है उसे हम यहाँ लगाते हैं। देखिए हमारा मल्टीमीटर रीडिंग दे रहा है, कुछ भी रीडिंग दे इससे अभी हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हमें बेस का पता करना है, ठीक है। अब दूसरे पिन पे लगाएंगे तो यहाँ पर किसी भी प्रकार की कोई रीडिंग नहीं आई, ठीक है। यहाँ पर तो आई, दूसरे पिन पे किसी भी प्रकार की रीडिंग नहीं आई। अब हम क्या करेंगे, इस लाल वाले प्रोब को उठा के दूसरे पिन पे लगाएंगे, ठीक है। बीच वाले पिन के साथ हमने इसको जोड़ दिया। अब फिर वही प्रोसेस करेंगे, ब्लैक वाले को बारी बारी दोनों पिनों पे लगाएंगे। तो पहले मैं इस पे लगा लेता हूँ। देखो यहाँ पर किसी प्रकार की रीडिंग नहीं आई, ठीक है, यहाँ पर किसी प्रकार की रीडिंग नहीं आई, ठीक है। अब हम इसे तीसरे नंबर पिन पे टच करेंगे इस तरह से, ओके। फिर वापस वही सेम प्रोसेस करेंगे। पहले यहाँ लगाया तो यहाँ पे भी हमारा मीटर रीडिंग नहीं दे रहा है, यहाँ पर भी यहाँ हमारा मीटर रीडिंग दे रहा है, ठीक है, लेकिन यहाँ नहीं दे रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, ब्लैक प्रोब को लगाएंगे। अभी हमने क्या लगाया, ब्लैक प्रोब को लगाया, रेड प्रोब को लगाया। अब हम लगाएंगे इसमें ब्लैक प्रोब को, ठीक है। एक पिन पर हमने इसको फिक्स कर दिया, पहले यहाँ टच किया, रीडिंग नहीं आया, यहाँ टच किया, यहाँ भी रीडिंग नहीं आया। अब हमने इसको बीच में सेट किया, यहाँ लगाया तो देखो रीडिंग आ गया, ठीक है, और यहाँ लगाया तो भी रीडिंग आ रहा है। यानी कि जिस पिन पर, ठीक है, जिस पिन पर लगाने से बाकी दोनों पिनों पर रीडिंग आता है प्रोब को लगाने से, चाहे वो रेड हो या ब्लैक हो। हमने यहाँ रेड को भी लगाया था, ठीक है, बीच वाले पिन पे हमने रेड को भी, रेड प्रोब को भी लगाया था, लेकिन रेड प्रोब के साथ दोनों तरफ रीडिंग नहीं आ रहा है, ठीक है। ये देखो रीडिंग नहीं आ रहा है, लेकिन जब हम ब्लैक प्रोब को बीच में टच किया या बीच में कनेक्शन कनेक्ट किया तो जो ट्रांजिस्टर है वो दोनों तरफ ही रीडिंग दिखा रहा है। यानी कि जो ये पिन है, जिस पिन पर टच करने के बाद बाकी दोनों पिनों में रीडिंग दिखाता है, वह पिन होता है बेस, ठीक है। ये हमारा जैसे ये यही ट्रांजिस्टर है, ठीक है, ये ट्रांजिस्टर है। यहाँ पर हमने ब्लैक को लगाया, ठीक है, तो दोनों तरफ रीडिंग दिखाया हमें, दोनों तरफ हमें रीडिंग शो हुआ। तो ये वाला पिन क्या हो गया, बेस।
ठीक है, ये पिन हो गया हमारा बेस। ओके, ये वाला तो हो गया बेस पिन। अब बात करते हैं अमीटर और collector की पहचान कैसे करेंगे। हमें बेस मिल गया, इन तीनों पिनों में से बेस कौन सा है, ये वाला। क्यों? क्योंकि इसको लगाने के बाद दोनों तरफ रीडिंग शो हो रहा है, दोनों तरफ रीडिंग शो हो रहा है, तो ये क्या है, बेस है। अब हम अमीटर और collector का पता करेंगे। तो जैसे यहाँ पर लगाया हमने ब्लैक वाले को, जिस प्रोब से दोनों तरफ रीडिंग आ रही है उसी प्रोब को हम कहाँ लगाएंगे, बेस के साथ कनेक्ट करेंगे। ठीक है, बेस के साथ कनेक्ट करेंगे। अब जो हमारा रेड प्रोब है बारी बारी दोनों तरफ लगाएंगे। पहले यहाँ लगाया, हम यहाँ रीडिंग नोट कर लेंगे, कितना आ रहा, सेवन सिक्स वन। ठीक है, कितना आ रहा है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे चलता रहता है, सेवन सिक्स टू। ठीक है, अब रीडिंग याद रखना, यहाँ लगाया तो क्या रीडिंग आया, सेवन सिक्स थ्री। क्या रीडिंग आया, सेवन सिक्स थ्री। ठीक है, यहाँ पर अब हम दूसरे पे लगाएंगे, इस वाले पिन पे, यहाँ रीडिंग नोट करेंगे, यहाँ आ रहा है सेवन सेवन टू। यहाँ पे क्या आ रहा है रीडिंग, इस वाले पे सेवन सेवन टू। अब हम आसानी से बेस सॉरी collector और अमीटर का पता लगा सकते हैं जिस पिन पर। ठीक है, ये तो बेस हो गया। बेस के बाद जब हम रेड प्रोब को जिस पिन बारी बारी दोनों पिनों पर लगाएंगे, जिस पिन पर रेजिस्टेंस ज़्यादा आएगा, ठीक है, जिस पिन पर रेजिस्टेंस ज़्यादा आ रहा है, किस पे आ रहा है, इस पे आ रहा है। देखो इस पे कितना आ रहा है, सेवन सेवन टू। ठीक है, तो जिस पिन पर रेजिस्टेंस ज़्यादा आ रहा है वो पिन है अमीटर। क्या है, अमीटर। अधिक अधिक से अमीटर, और इस पर रीडिंग कम आ रहा है अमीटर की अपेक्षा। ठीक है, अमीटर की अपेक्षा यहाँ रीडिंग कम आ रहा है, यानी कम मतलब collector. तो आप इस तरह से हम कह सकते हैं जो हमारा ये ट्रांजिस्टर है इसमें ये तो है बेस, ठीक है, इसमें चूंकि रीडिंग अधिक आ रहा है यानी रेजिस्टेंस अधिक आ रहा है तो ये है अमीटर, यहाँ रेजिस्टेंस कम आ रहा है यानी कि ये है collector. तो इस पर्टिकुलर इस ट्रांजिस्टर का है बीच वाला बेस है, ये अमीटर है, ये collector है। इस तरह से हम इस ट्रांजिस्टर को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब ये तो हमने पता लगा लिया कि इस ट्रांजिस्टर में बेस ये है, बीच वाला बेस है, ठीक है, ये वाला, ये इस ट्रांजिस्टर में जो हमारा बीच वाला पॉइंट है ये तो है बेस, ये है अमीटर, ये है collector. अब हम कैसे पता करें कि ये PNP है, PNP है या NPN।
तो इसका सीधा सा फंडा है, मैंने सबसे पहले रेड प्रोब का यूज़ किया था, आपको याद होगा। तो रेड प्रोब का यूज़ करने, रेड प्रोब को यूज़ करने के बाद आपने देखा होगा, जैसे यहाँ मैंने रेड प्रोब को लगाया था, ठीक है, यहाँ मैंने रेड प्रोब को लगाया था, तो यहाँ तो रीडिंग बता रहा था लेकिन दूसरे पिन पे रीडिंग नहीं बता रहा था। बीच में लगाया था तो बीच में दोनों पिनों पर रीडिंग नहीं बता रहा है। साइड में लगाया, साइड में भी एक पिन पर रीडिंग बता रहा था, एक पिन पर रीडिंग नहीं बता रहा था। तो जब मैंने ब्लैक प्रोब का यूज़ किया, ठीक है, ब्लैक प्रोब को जब बीच में यूज़ किया, यानी कि मैंने क्या करा, बेस में नेगेटिव दिया, बेस को, बेस को क्या दिया, जो हमारा बेस है, मिनट इसको साफ कर लेता हूँ मैं, जो हमारा बेस है उसको हमने क्या दिया, नेगेटिव सप्लाई। यानी जो हम आ, मैंने आपको बताया ट्रांजिस्टर की बनावट में इस तरह से, ठीक है, तो बीच बेस यानी जो बीच वाला पॉइंट है वो बेस है, बेस में नेगेटिव है, ठीक है, यानी कि यहाँ बीच में नेगेटिव है तो राइट साइड क्या होगा, पी पी, यानी कि जो ये ट्रांजिस्टर है ये क्या है, पी एन पी ट्रांजिस्टर है, क्योंकि बीच में क्या है, बेस, बेस में नेगेटिव है। नेगेटिव देन कैसे पता चला, नेगेटिव देने से ही दोनों पिनों पर हमें सप्लाई प्राप्त हो रहा है, यानी रेजिस्टेंस प्राप्त हो रहा है। यानी कि अगर इस ये पॉजिटिव देते हम दोनों तरफ अगर रेजिस्टेंस दिखाता तो बीच में क्या हो जाता, पॉजिटिव, बीच में पॉजिटिव है तो साइड में क्या होगा, नेगेटिव, तो वो ये npn transistor होता। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर जब हम मल्टीमीटर की प्रोब को, ब्लैक प्रोब को बीच में लगा रहे हैं, यानी कि ब्लैक प्रोब को बीच में लगा रहे हैं, तभी दोनों तरफ रीडिंग दिखा रहा है, यानी कि बीच में क्या है, नेगेटिव, तो बाहर की तरफ क्या होंगे, पॉजिटिव, पी और पी। तो इस तरह से हम कह सकते हैं ये जो B C five five seven transistor है ये क्या है, एक पी एन पी ट्रांजिस्टर है, ठीक है, पी एन पी ट्रांजिस्टर है। तो मैं आपको एक एन पी एन ट्रांजिस्टर भी दिखा देता हूँ। देखो मैंने आपको बताया था, वीडियो शुरू करा था जब, जो हमारा B D one three nine है वो क्या है, वो एक P N N P N transistor है। ये तो ये वाला ट्रांजिस्टर तो क्या हो गया, पी एन पी ट्रांजिस्टर, और ये जो मैंने आप बताया जो वन थ्री नाइन है वो एन पी एन ट्रांजिस्टर है। तो इसका कैसे पता लगाएंगे, ये देख एक मिनट फोकस में लिया हूँ, one three nine N P N transistor है, तो कैसे पता लगाएंगे इसका, तो सबसे पहले वही सेम प्रोसेस, हमें पता नहीं है कि ये PNP है, NPN है या कौन सा बेस है, कौन सा collector है, कोई दिक्कत नहीं है। हम क्या करेंगे, बारी बारी सबसे पहले रेड प्रोब को किसी भी एक पिन पर फिक्स कर देंगे। ओके, फिक्स कर दिया। अब मैंने इसको यहाँ टच किया तो इसमें मीटर में कोई रीडिंग नहीं आया। दूसरे पिन पर टच किया तो कोई रीडिंग नहीं आया। फिर मैंने जो रेड वाले प्रोब को बीच में लगाया, यहाँ टच किया तो भी कोई रीडिंग नहीं आया। ठीक है, कोई रीडिंग नहीं आया। साइड में लगाया तो भी कोई रीडिंग नहीं शो हो रहा है। ठीक है, अब मैंने इसको सबसे लास्ट में ले लिया। अब जब मैंने इसको यहाँ टच किया तो देखो यहाँ रीडिंग आ गया और दूसरे पिन पर भी रीडिंग आ गया, यानी कि जो ये ट्रांजिस्टर है इसका ये वाला बेस है। अभी देखा आपने, इस वाले ट्रांजिस्टर में बीच वाला बेस था, इसमें ये वाला बेस है। ठीक है, ये वाला बेस है, तो हमें बेस का पता लग गया। अब हमें पता क्या करना है, अमीटर और collector का। तो वही प्रोसेस, हमने बेस पे इसको फिक्स कर दिया। अब दोनों की रीडिंग देखेंगे। इसकी रीडिंग क्या आ रही है, सेवन फाइव सेवन। ठीक है, इसकी रीडिंग क्या आ रही है, सेवन फाइव फाइव, यानी कि इसकी रेट, इसका रेजिस्टेंस ज़्यादा है सेवन फाइव एट, इसका सेवन फाइव सिक्स, यानी अधिक है। तो ये तो हो गया हमारा अमीटर, ये collector, ये बेस। ठीक है, ये बेस, collector, अमीटर, क्योंकि यहाँ रेजिस्टेंस ज़्यादा है। अब ये ट्रांजिस्टर, इस ट्रांजिस्टर को जब हमने बेस पर पॉजिटिव दिया, ठीक है, ये जो ट्रांजिस्टर था इसके जब हमने बेस पर पॉजिटिव दिया, यानी रेड प्रोब को, रेड प्रोब को लगाया, तब जाके दोनों तरफ रीडिंग बताया, यानी कि बीच में क्या है, इस ट्रांजिस्टर के बीच में है पॉजिटिव, तो आइट साइड क्या होगा, बाहर की तरफ नेगेटिव नेगेटिव, यानी कि ये क्या है, एक NPN transistor है। अभी देखो, अगर मैं ये बेस है, आपको पता है, अभी हमने चेक किया, इसमें अगर नेगेटिव देंगे तो ये रीडिंग नहीं दिखाएगा, एक तरफ ही रीडिंग, एक ही पिन पर, किसी भी एक पिन पर रीडिंग दिखाएगा। तो देखो ये नेगेटिव से रीडिंग नहीं दिखा रहा है। फिर दूसरे पिन पर लगाएंगे तो किसी एक पिन पर ये रीडिंग दिखाएगा, फिर तीसरे पे लगाएंगे तो भी ये किसी एक पिन पर रीडिंग दिखाएगा। तो रीडिंग दोनों तरफ कब दिखा रहा है, जब हम बेस पर पॉजिटिव रख रहे हैं, यानी कि ये क्या है, एक NPN transistor है। इस प्रकार दोस्तों हम PNP और NPN transistor की पहचान कर सकते हैं। आशा करता हूं दोस्तों आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरह से हम ट्रांजिस्टर की पहचान करते हैं, ट्रांजिस्टर की पिनों की पहचान कर सकते हैं। ठीक है, आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।